हे गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। अपन आज pixys OS 13 का रिव्यू करने वाले हैं। रोम बहुत ही ज़्यादा स्टेबल और बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है। इसको मैं कंप्लीट 3 डेज से यूज़ कर रहा हूँ, कोई भी मेरे को उधर इशू देखने को नहीं मिला। इसके अबाउट सेक्शन पे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं pixys OS version 6.1.1 और ऑफिशियल वर्जन इसमें आपको देखने को मिल जाता। एंड्रॉइड वर्जन की बात करेंगे तो इसमें आपको 13 देखने को मिल जाता और सिक्योरिटी पैच यहाँ पे 5 जनवरी 2023 का सिक्योरिटी पैच है। कर्नल यहाँ पे लिनिच का है। एनिमेशन की बात करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ इसमें आपको एनिमेशन मिल जाते हैं। UI में कोई भी लैग नहीं है और डिवाइस का डिस्प्ले इधर 120 हर्ट्ज पे सेट है और यहाँ पे ऐप ओपनिंग क्लोजिंग भी बहुत जल्दी होती। रोम को फ्लैश करने के बाद आपके डिवाइस का परफॉर्मेंस एनहेंस हो जाता। यहाँ पे देख सकते हैं गूगल फीड वर्किंग है और इसका स्टेटस बार आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मिलता, कोई भी इसमें आपको शटरिंग देखने को नहीं मिलती। रिसेंट ऐप आपको कुछ इस तरीके से मिल जाते और यहाँ पे सेलेक्ट का ऑप्शन मिल जाता, जितना भी टेक्स्ट है उसको आप कॉपी कर सकते हैं और यहाँ पे स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिल जाता, यहाँ पे आप लिंक को भी कॉपी कर सकते हैं। डायलर की बात करेंगे तो इसमें आपको गूगल का डायलर मिल जाता और इसका इंटरफेस देख सकते हैं कुछ इस तरीके से है। यहाँ पे सारे बटन लाइन में आ जाते हैं और इसमें कॉल रिकॉर्डिंग भी सपोर्टेड है। अब अपन इसके एक्स्ट्रा सेटिंग्स की बात कर लेंगे। एप्लीकेशंस पे आएंगे तो यहाँ पे आपको गेम स्पेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता। बैटरी पे आ जाएंगे अपन तो कस्टम रोम का बैटरी बैकअप एवरेज है। अगर आप लाइट यूज करें तो बैटरी बैकअप अच्छा मिलता, लेकिन अगर आप हैवी टास्क कर रहे हैं, गेमिंग कर रहे हो तो बैटरी बैकअप उतना खास नहीं मिलता। यहाँ पे थर्मल प्रोफाइल्स का ऑप्शन मिल जाता, इतने सारे प्रोफाइल्स पे आप सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे थीमिंग पे आएंगे तो यहाँ पे डार्क थीम और व्हाइट थीम बहुत अच्छा वर्क करता और विविड कलर्स को आप इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। मॉनिटर इंजन इसमें आपको देखने को मिल जाता और यूज अल्टरनेट सेटिंग्स UI का ऑप्शन मिल जाता, सेटिंग्स का इंटरफेस चेंज हो जाता इसको इनेबल कर देने के बाद। साउंड एंड वाइब्रेशन पे आएंगे तो यहाँ पे डायरेक्ट साउंड एनहेंसर ऑप्शन मिल जाता, क्लियर स्पीकर का ऑप्शन मिल जाता। डिस्प्ले पे आ जाएंगे अपन तो यहाँ पे ऑटो ब्राइटनेस का ऑप्शन मिलता। फॉन्ट्स आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं, यहाँ पे इतने सारे कस्टम फॉन्ट्स है। आइकॉन पैक का ऑप्शन मिल जाता, स्मूथ डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाता, ये ऑटोमेटिकली 60 और 120 हर्ट्ज पे स्विच करता। एम्बिएंट डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाता और यहाँ पे पर ऐप रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिल जाता, इतने सारे रिफ्रेश रेट्स पे आप स्विच कर सकते हैं। वॉलपेपर एंड स्टाइल पे आएंगे तो यहाँ पे कोई भी चेंज आपको देखने को नहीं मिलता। ऐप ग्रिड मैक्सिमम 2x2 और मिनिमम 5x5 रख सकते। वॉलपेपर इसमें आपको पिक्सल के वॉलपेपर्स मिल जाते हैं। pixys OS laboratory पे आएंगे तो यहाँ पे इग्नोर विंडो सिक्योर फ्लैग्स का ऑप्शन मिलता, unlock higher FPS in games का ऑप्शन मिल जाता, अनलिमिटेड फोटो स्टोरेज का ऑप्शन मिल जाता, हिडन एप्स का इसमें आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता। सिक्योरिटी पे आ जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं फिंगरप्रिंट बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता और इसके रिपल इफेक्ट में कोई भी लैग नहीं मिलता और इसमें ऐप लॉक भी सपोर्टेड है, देख सकते हैं यहाँ पे बहुत अच्छा वर्क कर रहा। सेफ्टी नेट की बात करेंगे तो यहाँ पे safety net by default passed है, बैंकिंग एप्लीकेशंस रन करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। डिवाइस सर्टिफिकेशन की बात करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं डिवाइस सर्टिफाइड रहता। DRM info wide 1 L1 इसमें आपको देखने को मिल जाता और ये स्टॉक कैमरा इनबिल्ट इसमें आपको देखने को मिल जाता। इस पे video recording image capture easily कर सकते हैं। रैम मैनेजमेंट भी अपन चेकआउट कर लेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं 72% तक रैम मैनेजमेंट है, तो उतना खास इसमें आपको रैम मैनेजमेंट नहीं मिलता। यहाँ पे रैम बहुत ज्यादा कंज्यूम हो रहा। Geekbench 5 के स्कोर से अपन चेकआउट कर लेंगे तो यहाँ पे सिंगल कोर 560 और मल्टी कोर 1611 है। स्कोर्स यहाँ पे एवरेज है। गूगल फोटो इसमें स्पूफिंग अनलॉक मिल जाती, देख सकते हैं यहाँ पे स्पूफिंग अनलॉक्ड है। अपन अब इसमें गेमिंग भी करके देख लेंगे, परफॉर्मेंस कैसा रहता है और 90 FPS unlock मिलता है नहीं देख लेंगे अपन। ग्राफिक्स पे आएंगे तो यहाँ पे आपको 90 FPS unlock मिल जाता। अब 90 FPS पे गेमिंग कर सकते हैं। एक मैच में खेल के बता देता हूँ। गेम प्ले यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा स्मूथ है, कोई भी लैग आपको देखने को नहीं मिलता। वही अगर आप हॉट ड्रॉप्स ले रहे तो फ्रेम ड्रॉप्स मिलते, लेकिन TDM game play में कोई भी लैग आपको देखने को नहीं मिलता। मैं आपको स्टार्टिंग में भी बोला था अगर कंटिन्यूसली गेमिंग करे तो बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन हो जाती और इसमें मेरे को हीटिंग इशू भी फेस करने को मिला। मैं बोल सकता हूँ ये कस्टम रोम गेमिंग के लिए नहीं है, अगर आप डेली यूज के लिए रोम को फ्लैश करना चाह रहे तो कर सकते हैं। गेमिंग के लिए कस्टम रोम होना है तो ऊपर आई बटन पे वीडियो मिल जाती। फ्लैश करने का सेम मेथड है, जैसा अपन नॉर्मल कस्टम ROMs को फ्लैश करते हैं सेम वैसे ही कर दो। फर्मवेयर यहाँ पे रिकमेंडेड है, फर्मवेयर फ्लैश करो, लेटेस्ट फर्मवेयर फ्लैश करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। होप करता हूँ कि ये रिव्यू आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। तो अपन ये वीडियो को अब एंड करेंगे। See you in the next video.